Hello everyone, this is Arya Singh and welcome to the channel of Let's Discover It, जहां पे आज हम पढ़ने जा रहे हैं chapter वन crop production और मैनेजमेंट, जो science का चैप्टर फर्स्ट है। NCERT आज हम करने जा रहे हैं। और जो आज हम पढ़ने जा रहे हैं सिंपली एक एक्सप्लेनेशन वाली वीडियो है जिसमें मैं हर एक टॉपिक को एक्सप्लेन करूंगी बिल्कुल डिटेल में। और अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो आपको कोई भी डाउट रहने वाला नहीं है, बस थोड़ा सा पेशेंस रख लो जब तक मैं कुछ बता रही हूँ, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं without any wastage of time. So chapter one क्या कहता है? crop production और मैनेजमेंट। अब आप बच्चे तो हो नहीं, यहाँ पे ये समझ रहे हो कि क्रॉप का मतलब क्या होता है। सिंपल अभी समझो, फसल, फसल को उगाना, प्रोडक्शन मतलब उगाना, जिसको प्रोडक्शन जो हो रहा है और उसका मैनेजमेंट, उसको कैसे हम मैनेज कर रहे हैं, ठीक है, उसको रखना या फिर जो जो प्रोसेस होती है मैनेजमेंट, यानी क्रॉप की प्रोडक्शन और मैनेजमेंट के बारे में इस ये पूरा मतलब, अ, वीडियो होने वाला है, ठीक है, ये चैप्टर होने वाला है, ठीक है, इतना तो समझ गए। अब देखिए, Paheli and Boojho went to their uncle's house during the summer vacation. Their uncle is a farmer, okay. तो पहेली और बूझो आपको दो कैरेक्टर दिए गए हैं इस बुक में जो आपको सिंपली इंजॉय करते हैं, यानी इंजॉय एक तरह से इंजॉयमेंट फील कराते हैं, क्योंकि ये जो क्वेश्चन वगैरह एराइज करते हैं, अ, चैप्टर के बीच में, वो बहुत ही इंटरेस्टिंग होता है, बहुत ही फैक्चुअल होता है, ठीक है, इसलिए, अ, ये एक दो कैरेक्टर आपको दिए गए हैं। तो ये जो पहेली और बूझो हैं ये अपने अंकल के हाउस गए समर वेकेशन में। Their uncle is a farmer, उनके अंकल क्या है, फार्मर हैं। तो उन्होंने एक दिन बहुत सारे टूल्स देखा, जैसे खुरपी, सिकल, सोवल, प्लो, एक फील्ड में, ठीक है, एक फील्ड में उन्होंने बहुत सारी चीज़ें देखी। क्या थी वहाँ पे? खुरपी थी, सिकल था, शोवल था, प्लो था, हल था। खुरपी तो आप सिंपली जानते ही हो, सिकल, सोवल, ये सारी चीज़ें भी जानते हो। स्क्रीन पे दिख रहा है ये हमारा सिकल और सोवल है, ओके। और ये प्लो मतलब क्या होता है, हल, ओके। तो आपने देख लिया खुरपी, सिकल, सोवल, प्लो, दिख गया सारी चीज़ें। अब आगे चलते हैं। इन द फील्ड, फील्ड में उन्होंने देखा ये सारी चीज़ें क्या है, ये सारी चीज़ें एग्रीकल्चर टूल है। एग्रीकल्चर करने में इन सारी चीज़ों का यूज होता है। ऐसे लिख, अगर मैं आपको बोलूँ कि एक लेटर लिखो तो आप पेन यूज़ करोगे, पेंसिल यूज़ करोगे, इरेजर यूज़ करोगे, तो ये सारी चीज़ें आप यूज़ कर रहे हो ना, तो ये सारी चीज़ें क्या है आपके लिए, टूल हैं। तो वैसे ही एग्रीकल्चर में ये सारे क्या हैं, टूल्स हैं, okay. I want to know where and how we use these tools. अब एग्रीकल्चर क्या होता है आगे जाके सीखेंगे। तो बूझो का क्वेश्चन क्या है कि मुझे जानना है कि ये जो टूल्स है ये कैसे और कहाँ यूज़ किए जाते हैं। You have learned that all living organisms required food. ये आप लोगों ने पिछले ही क्लास में पढ़ लिया है कि जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उन्हें फूड की रिक्वायरमेंट होती है। Plant can make their own food themselves. जो प्लांट होते हैं वो अपना फूड खुद बनाते हैं, तो उन्हें हम क्या कहते हैं, ऑटोट्रॉप्स कहते हैं, ठीक है। और हम, अ, जो है एक्चुअली एनिमल्स, हम लोग ह्यूमंस हो गए, एनिमल्स हो गए, यानी ह्यूमन भी तो एक तरह का एनिमल ही है। तो एनिमल्स की जो कैटेगरी हो गई वो हेटेरोट्रॉप्स कहलाती है, क्योंकि वो फूड के लिए निर्भर होती है प्लांट्स पे, प्लांट के प्रोडक्ट पे, ओके, या एनिमल के प्रोडक्ट पे, जैसे फिश, एग, मीट हो गया, तो ये सारी चीज़ें। इधर प्लांट्स में हमारे आ गए क्रॉप्स वगैरह, जो भी हम सीरियल्स वगैरह लेते हैं सारी चीज़ें प्लांट से ही लेते हैं ना, इसलिए हम क्या है हेटेरोट्रॉप्स, क्योंकि हम अपना फूड खुद नहीं बना सकते, ठीक है। या plant can make their own food. Can we recall how green plant synthesize their own food? कैसे ग्रीन प्लांट अपना फूड सिंथेसाइज करता है? सिंथेसाइज का मतलब होता है मेक, कैसे बनाते हैं। तो ये कैसे बनाते हैं? तो फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस से बनाते हैं। Animal including human can not make their own food. Animal और ह्यूमन दोनों अपना खाना खुद नहीं बना सकते। So where do animal get their food from? तो एनिमल्स जो होते हैं वो अपना फूड कहाँ से प्राप्त करते हैं, कहाँ से पाते हैं, ये क्वेश्चन है आपका। But first of all why do we have to eat food, sorry why do we have to eat food, okay. लेकिन पहले मुझे ये बताइए कि हमें खाने की ज़रूरत क्यों होती है, ठीक है। You already know that energy from the food is utilized by organisms for carrying out their various body functions such as digestion, respiration and excretion. पहले तो आपको ये बहुत ही जानना जरूरी है कि जो एनर्जी है जो हमें फूड से मिलता है, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया कि हम फूड क्यों खाते हैं, क्योंकि हमें एनर्जी चाहिए। एनर्जी कौन देता है? फूड देता है, इसलिए हम फूड को खाते हैं, ठीक है। तो एनर्जी जो फूड खाने से मिलती है उसे यूटिलाइज करता है कौन? ऑर्गेनिज्म। क्यों यूटिलाइज करता है? क्योंकि हमारे बॉडी में बहुत सारे फंक्शंस होते हैं, डाइजेशन होता है, रेस्पिरेशन होता है और एक्सक्रिएशन होता है। देखिए डाइजेशन क्या होता है, जो फूड हम खाते हैं वो सिंपली बकल कैविटी में जाता है, बकल कैविटी से वो एसोफेगस में जाता है, एसोफेगस से नीचे नीचे जाते जाते हमारा कहाँ जाता है, हमारे स्टमक में जाता है। और उसके बाद स्टक स्टमक के बाद वहाँ से पेनक्रिएटिक जूस उसमें मिक्स होता है, उसके बाद जाता है हमारा लार्ज इंटेस्ट, नो पहले जाता है I should think that small intestine में, ओके, फिर जाता है लार्ज इंटेस्टाइन में और फिर वो सिंपली पॉटी के फॉर्म में हमारे बॉडी से बाहर निकल जाता है, ठीक है। तो ये जो हमारी एक्सक्रिएशन का प्रोसेस है वो आ जाता है, हम जो अपना एक्चुअली पॉटी निकालते हैं तो उसे हम कह देते हैं एक्सक्रिएशन, ओके। और रेस्पिरेशन क्या होता है? रेस्पिरेशन का मतलब होता है हम जो ब्रीदिंग करते हैं इस प्रोसेस को रेस्पिरेशन कहते हैं। और डाइजेशन क्या होता है? डाइजेशन होता है फूड जो डाइजेस्ट होता है उसको, ठीक है। We get our food from plant और एनिमल्स और बोथ। हम अपना फूड प्लांट, एनिमल और दोनों से पाते हैं, ठीक है। Since we all need food, how can we provide food to a large number of people in our country? इसलिए हम लोगों को फूड चाहिए होता है। ये बूझो का क्वेश्चन था, उसे आंसर मिल गया। लेकिन हम तो फूड ले रहे हैं, लेकिन लार्ज नंबर ऑफ पीपल, हमारे इंडिया की जितनी पॉपुलेशन है उसे कैसे फूड मिल रहा है?
Food has to be product on a large scale. अब देखो, आप अगर दो आदमी रहते हो घर में और एक आदमी तीन रोटी खाता है तो आप सिंपली छः रोटी बनाओगे। लेकिन अगर और आपके आपके घर में तीन लोग और विजिट कर गए गेस्ट, तो आपको क्या करना होगा, सिंपली ज़्यादा खाना बनाना होगा क्योंकि पॉपुलेशन इंक्रीज हो गई। तो उसी तरह से food has to be produce on a large scale to provide food to a large population of our country. Okay, in order to provide food for a large number, large population of our country, regular production, proper management and distribution is necessary. Okay, हाँ, फूड इन हमें जो फूड प्रोवाइड करना होता है लार्ज पॉपुलेशन को जो हमारे इंडिया में है, उसके लिए हमें रेगुलर प्रोडक्शन करना पड़ता है। रोज़ हमें क्रॉप्स को ग्रो करना होता है रेगुलर, और प्रॉपर मैनेजमेंट, उसकी प्रॉपर मैनेजमेंट करनी होती है और उसकी डिस्ट्रीब्यूशन करनी होती है। ठीक है, प्रॉपर मैनेजमेंट का मतलब हो गया क्रॉप लगाने से थोड़ी ना होता है, हम प्रोडक्शन तो कर रहे हैं लेकिन उसकी देखभाल वो सारी चीज़ें करनी होती है, डिस्ट्रीब्यूशन भी। ओके, एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस, अब एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस क्या है और ये एग्रीकल्चर आया कैसे था उसको देख लेते हैं। टिल टेन थाउजेंड बी सी, ठीक है, बिफोर क्राइस्ट इरा है। ओके, बिफोर क्राइस्ट इरा में यानी till ten thousand B C E में people were nomadic, people nomadic थे। नोमेडिक का मतलब होता है घुमंतु, घुमंतु का मतलब होता है वो एक जगह नहीं रहते, एक जगह से दूसरी जगह वॉन्डर करते रहते हैं और अपने फूड को प्लांट वगैरह एनिमल वगैरह को हंट कर, एनिमल हंट करते हैं और प्लांट के रूट्स फ्रूट्स वगैरह तोड़ के खाते थे। They were wandering in group from place to place in search of food and shelter. देखिए क्या बोला जा रहा है कि ये लोग जो होते थे एक जगह से दूसरे जगह ग्रुप में फूड के सर्च में जाया करते थे और शेल्टर के सर्च में भी जाया करते थे। ओके, खाते क्या थे, दे एट रॉ फ्रूट्स, ये कच्चे सब्जी और फल खाते थे क्योंकि उस टाइम फायर की इन्वेंशन हुई नहीं थी। And started hunting animal for food, और अपने फूड के लिए इन्होंने एनिमल को भी हंट करना शुरू कर दिया था। Later they could cultivate land and produce rice. Okay, बाद में पहले तो ये वंडर्स थे, नोमैडिक्स थे, फिर क्या हुआ धीरे धीरे इन्होंने लैंड को कल्टीवेट किया और राइस को प्रोड्यूस किया। सबसे पहला हमारा cultivate rice, wheat and other food crops, thus was born agriculture. Okay, और उन्होंने कल्टीवेट किया लैंड को और राइस उगाया, वीट उगाया और बहुत सारे फूड क्रॉप्स उगाए। ओके, ऐसे हमारा एग्रीकल्चर बॉर्न हुआ। ठीक है, एग्रीकल्चर। ओके, या ओके या go. When plant of the same kind are cultivate at one place on a large scale is called a crop. देखिए यहाँ पे क्रॉप की डेफिनेशन दी गई है, पहले इसको देख लेते हैं। जब प्लांट को एक ही जैसे प्लांट को लार्ज स्केल पे ग्रो किया जाता है, एक ही प्लेस पे लार्ज स्केल पे, तो उसे हम कहते हैं क्रॉप। जैसे बहुत ही बड़ी लैंड है हमारे पास, ठीक है, बहुत ही बड़ा लैंड है, अगर हम उसको बोल दें बहुत ही बड़ा से रेक्टेंगुलर फील्ड है, कोई रेक्टेंगुलर फील्ड है, ओके, उसमें क्या है भाई, फाइव हंड्रेड जो वो नहीं करते हैं, या हाफ एंड किलोमीटर का ब्रेथ है और वन किलोमीटर का लेंथ है हमारे रेक्टेंगुलर फील्ड का। उतने बड़े फील्ड पे हम क्या कर रहे हैं, क्रॉप्स उगा रहे हैं। क्रॉप में हमने एक ही तरह का वेन एक ही तरह का हमने क्या किया, सेम काइंड पूरे पर एक ही तरह का क्रॉप उगा दिया, वीट लगा दिया पूरे पे, ठीक है, वीट लगा दिया। तो when plant of the same kind, तो सेम काइंड का लगाया और कल्टीवेट, कल्टीवेट किया एट वन प्लेस, एक ही जगह पे किया, लार्ज स्केल, लार्ज स्केल पे किया, तो इसे हम क्या कहें, क्रॉप्स कहें। Complete. When plant of the same kind are cultivate at one place on a large scale, it is called a crop. Complete हो गया होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। चलिए आगे चलते हैं। For example, crop of wheat means that all the plants grown in a field are that of wheat. अगर आपको कोई कहता है कि क्रॉप ऑफ वीट या फिर क्वेश्चन में दिया रहता है, तो उसका मतलब ये होगा कि एक फील्ड है जहाँ पे जो क्रॉप्स उगाए गए हैं वो पूरे पूरे फील्ड पे हमारे क्या है, वीट है, पूरा पूरे पे। You already know, know that crops are of different types like cereals, vegetables and fruits. जैसा कि आप जानते हो ये जो क्रॉप्स होते हैं डिफरेंट डिफरेंट तरह के होते हैं, सीरियल्स हो गया, वेजिटेबल्स हो गया और क्या हो गया, फ्रूट्स भी हो गया। These can be classified on the basis of the season in which they grow. इसे हम क्लासीफाई करते हैं सीजन के बेस पे जिस पे ये ग्रो, जिस सीजन में ये ग्रो होता है। India is a vast country, India बहुत ही बड़ा कंट्री है, वास्ट कंट्री है। The climatic condition like temperature, humidity and rainfall vary from one region to another. तो इतनी बड़ी कंट्री है तो यहाँ पे जो क्लाइमेटिक कंडीशन है, क्लाइमेटिक कंडीशन मतलब वहाँ का टेम्परेचर क्या है, ह्यूमिडिटी क्या है, नमी क्या है, वहाँ पे रेनफॉल कितना ज़्यादा, कितना सेंटीमीटर का रेनफॉल होता है, तो इसके बेसिस पे मतलब एक जगह से दूसरे जगह ये वेरी करता है। ओके, जैसे झारखंड का जो क्लाइमेट है, झारखंड का क्लाइमेट वो मध्य प्रदेश या जम्मू कश्मीर से बहुत ही ज़्यादा वेरी करता है, करता है ना। तो एक रीजन से दूसरे रीजन से, मतलब एक रीजन और दूसरे रीजन में वेरी करता है क्या हमारे rainfall, climatic condition. Okay, accordingly there is a rich variety of crops grown in different part of the country. और बहुत सारे रिच वेराइटी के क्रॉप्स ग्रो होते हैं पूरे, मतलब डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज में different different type of crops grow किया जाता है। Despite this diversity two broad cropping pattern can be identified. इतनी ज़्यादा डाइवर्सिटी है हमारे यहाँ क्रॉप्स की भी, उतना सारा जो क्रॉप्स की ग्रो किया जाता है। अगर वेजिटेबल का ही क्रॉप्स, क्रॉप ग्रो किया जाता है तो वेजिटेबल में ही कितने टाइम का पोटैटो हो गया, कैरेट हो गया, रेडिश हो गया, कॉलीफ्लावर, ब्रिंजल, तो बहुत सारे हो जाते हैं। तो इतना ज़्यादा डाइवर्सिटी है ना, इसके चलते हम लोगों ने क्रॉप्स को टू पार्ट्स में क्लासीफाई किया। पहला है हमारा खरीफ क्रॉप, दूसरा है हमारा रबी crops. The crops which are sown in rainy season are called kharif crops. तो वो क्रॉप्स जिसको हम रेनी सीजन में क्या करते हैं, सो करते हैं यानी बोते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, खरीफ क्रॉप्स कहते हैं। रेनी सीजन हमारे इंडिया में जून से लेकर सितंबर तक रहता है और कुछ खरीफ क्रॉप्स के नाम दिए गए हैं, पैडी, मेज, सोयाबीन, ग्राउंड नट और कॉटन। ये सारे क्या है हमारे एग्जाम्पल्स हैं किस चीज़ के, खरीफ क्रॉप्स के। ओके, रबी क्रॉप्स। अभी रबी क्रॉप्स क्या आता है, दो ब्रॉड कैटेगरी है भाई, खरीफ और रबी। तो खरीफ बता दिया, अब रबी देख लेते हैं। खरीफ रबी क्रॉप्स उस क्रॉप्स को कहते हैं जो विंटर सीजन में ग्रो करवाया जाता है, और हमारे इंडिया में जो विंटर सीजन है वो अक्टूबर टू मार्च का है। तो the crops in the winter, the crops grown in the winter season, winter season in India is from October to March are called rabi crops. Okay, example of rabi crops are wheat, gram, pea, mustard और linseed. Okay, beside these pulses and vegetables are grown during summer at many places. Okay, अब देखिए रबी खरीफ तो आपने जान लिया, एग्जाम्पल्स बिल्कुल याद कर लेना। और इसके अलावा पल्सेस और वेजिटेबल्स बहुत जगहों पर समर के सीजन में ग्रो किए जाते हैं। ओके, अब देखिए basis, basic practices of crop production देखने जा रहे हैं। अभी basic practices of crop production क्या है, चलिए देख लेते हैं। ये जो basic practice of crop production है, ये सिंपली वो प्रैक्टिसेस है जो हम एक्चुअली जब क्रॉप्स को ग्रो करते हैं तो वहाँ पे यूज आता है। जैसे why paddy can not be grown in the winter season, paddy को हम लोग विंटर सीजन में ग्रो क्यों नहीं करते, उसको हम रेनी सीजन में ग्रो क्यों करते हैं। ओके, तो पहली आंसर देती है paddy required a lot of water. Paddy को क्या चाहिए होता है, लॉट ऑफ पानी चाहिए होता है, लॉट ऑफ वाटर चाहिए होता है। It is grow only in winter season, इसे इसलिए, इसलिए ये हमेशा sorry rainy season, sorry rainy season में ग्रो करवाया जाता है। Cultivation of crops involve several activities undertaken by farmers over a period of time. देखिए क्या बोला जा रहा है कि कल्टी-, क्रॉप का जो कल्टीवेशन है वो बहुत सारे एक्टिविटीज़ को अंडरटेक करता है। एक्चुअली फार्मर के द्वारा वो एक्टिविटीज़ अंडरटेक किए जाते हैं एक पीरियड ऑफ टाइम के बाद या फिर एक पीरियड ऑफ टाइम में। You may find that these activities are similar to those carried out by a gardener or even by you when you grow ornamental plants in your house. ठीक है, तो आप इससे फाइंड कर पा रहे होगे कि ये एक्टिविटीज सिमिलर है, यानी एक जैसे हैं उन एक्टिविटी से जो एक गार्डनर करता है, या फिर आप भी कभी-कभी करते हो जब आप ऑर्नामेंटल प्लांट्स को ग्रो करते हो अपने हाउस में। ऑर्नामेंटल प्लांट्स क्या होता है? ऑर्नामेंटल वो प्लांट्स होते हैं जिनको हम अपने घर की सुंदरता बढ़ाने के लिए लगाते हैं। कोई फ्लावर का प्लांट हो गया या फिर कोई होता है ना कलरफुल लीव्स वाले प्लांट हो गए, तो ये सारे प्लांट्स जो होते हैं वह चलिए हम घर में ग्रो क्यों करते हैं, इस चीज़ के लिए ग्रो करते हैं। और बहुत हम पहले क्या करेंगे भाई, गमला में उगाना है तो गमला लेंगे, उसमें फर्टाइल सॉइल देंगे, उसको फिर मॉइस्ट करेंगे, उसको फिर अच्छे से सॉइल को टर्न करेंगे जिससे वो मिक्स हो जाए, फिर उसमें हम थोड़ी सी फर्टिलाइज़र ऐड करेंगे, ओके। उसके बाद हम उसमें प्लांट को देंगे, फिर उसके बाद उसमें इरीगेशन करना है, कभी कभार उसमें फर्टिलाइज़र भी डालना होगा। मतलब इतना ज़्यादा होता नहीं है, बस आप एक बार लगा देते हो। लेकिन उसमें बहुत सारे प्रोसेस ऐसे भी हैं जो फार्मर एंड, एंड मतलब एक्टिविटी परफॉर्म करता है और आप भी करते हो। These activity और task are referred to as agriculture practices. यही जो एक्टिविटी है इसी को हम क्या कहते हैं, एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस कहते हैं, okay. Which are listed below. ये सर ये रहे कुछ एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस जो आपको एग्जाम में पूछ देगा, बिल्कुल माफ़ी नहीं मिलने वाली है, याद कर लेना, ओके। प्रिपरेशन ऑफ सॉइल पहला आ जाएगा आपका प्रिपरेशन ऑफ सॉइल, दूसरा आ जाएगा सोइंग यानी बोते जो है, तीसरा आता है adding manure and fertiliser to the soil, चौथा आता है इरीगेशन सिंचाई, और वीड्स से प्रोटेक्शन, ओके। वीड्स मतलब क्या होता है आगे जाएंगे तो अभी देख लेंगे। वीड से प्रोटेक्शन, हार्वेस्टिंग, उसकी कटाई और फिर उसको स्टोर करना है, उसकी मैनेजमेंट करनी है, स्टोर करना है, ओके। अब देखिए एक एक करके, अब सबको एक मैं आपको एक एक करके पढ़ाने वाली हूँ तो ध्यान देना। Preparation of soil. The preparation of soil is the first step before growing a crop. जो प्रिपरेशन ऑफ सॉइल है ये पहला स्टेप है, ये पहला कदम है जो हम क्रॉप्स को ग्रो करने से पहले लेते हैं। One of the most important task in agriculture is to turn the soil and loose it. तो इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट टास्क होता है हमारे एग्रीकल्चर में वो होता है कि सॉइल को लूज करिए। अगर सॉइल टाइट है तो उसमें वाटर देकर उसको हम टिलिंग करेंगे तो फिर क्या होगा, लैंड को टिल करेंगे तो वो लूज हो जाएगा। या फिर उसको टर्न करना पड़ता है। टर्निंग the soil क्या होता है आपको पता है? देखिए जैसे बाय the way ये ऐसे सॉइल है, ठीक है, और ये पूरा सख्त है, ये पूरा सख्त है, ये पूरा, ठीक है। तो अब आप क्या करोगे, बस इसमें पानी देकर इसको बस ऊपर से एक तरह से टिल कर दोगे, नहीं, आपको टर्न करना है। मतलब ये जो लैंड है तो यहाँ पे जो सॉइल है उसे भी घुमाकर ऊपर लाना है, फिर इसे भी नीचे जाना है, तो कुछ इसको ऐसे करके मिला देना है, उसे हम कहते हैं टर्निंग the soil, okay, ठीक है। तो इससे क्या होता है, this allow the root to penetrate deep into the soil. इससे जो रूट्स होते हैं हमारे प्लांट के वो डीप जाता है सॉइल में, एकदम डीप तक जाके अपनी पकड़ बनाता है, okay. The loose soil allow the root to breathe easily even when they go deep into the soil. तो जब सॉइल लूज होता है तो वो रूट को सिंपली ब्रेथ करने में हेल्प करता है, अगर वो ब्रेथ नहीं कर पाएगा तो हमारा पेड़ मर जाएगा। तो जो रूट होता है वो ब्रेथ करता है ईजिली when जब वो सॉइल के बिल्कुल डीप जाता है, और अगर सॉइल हमारा लूज होता है तो वहाँ पे उसको ब्रेथिंग में ईजी होती है, यानी वो अच्छे से सांस ले सकता है ईजी वे में।
Why does the loosening of soil allow the roots to breathe easily? क्यों जो, जो सॉइल की लूजिंग है वो क्यों अलाउ करती है हमारे, अ, रूट्स को इजी, अ, ब्रीथिंग करने में? चलिए, the loosed soil help in the growth of earthworm and microbes present in the soil. जो लूज्ड सॉइल होती है ना, वो सिंपली अर्थवॉर्म और माइक्रोब्स को सॉइल में ग्रो करने में हेल्प करती है। These organisms are friend of the farmers since they further turn the soil and add humus to it. Okay, ये जो, जो अगर सॉइल लूज होगा तो उसमें जो यूजफुल माइक्रोब्स हैं, जो फ्रेंड हैं एक्चुअली फार्मर्स के, जो अर्थवॉर्म्स हो गए, तो ये क्या करते हैं, ये सिंपली, अ, लूज करते हैं और भी सॉइल को, टर्न करते हैं सॉइल को, और फिर कभी कभार उसमें ह्यूमस भी ऐड करते हैं। Okay, but why the soil needs to be turn and loose? लेकिन हमें सॉइल को टर्न करना या फिर लूज करना क्यों पड़ता है? You have learned in the previous classes that soil contain minerals, water, air and some living organisms. Okay, आपने पिछले क्लास में पढ़ लिया है कि सॉइल में मिनरल्स होते हैं, वाटर होते हैं, एयर होते हैं और बहुत सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स भी होते हैं। In addition, dead plants and animal get decomposed by soil organisms. Okay, addition में बोले जो डेड प्लांट्स होते हैं, एनिमल्स होते हैं, वो गेट डिकम्पोज हो जाते हैं। ओके, डिकम्पोज हो जाते हैं सॉइल ऑर्गेनिजम्स के द्वारा, यह हम लोगों ने पढ़ा है। इन दिस वे, इसी तरह various nutrients in the dead organisms are released back into the soil. उसी तरह जो न्यूट्रिएंट्स हमारे डेड ऑर्गेनिजम्स में होता है वो फिर हमारे सॉइल में ही रिलीज्ड कर दिया जाता है। These nutrients are again absorbed by plant. इस न्यूट्रिएंट्स फिर क्या होता है, ये एब्जॉर्ब कर लिए जाते हैं प्लांट के द्वारा। ओके, हम्म। इसलिए a few centimetre of the top layer of soil support the plant growth. इसलिए जो फ्यू सेंटीमीटर का टॉप लेयर होता है ना हमारे सॉइल का, कुछ सेंटीमीटर तक, वही सपोर्ट करता है प्लांट के ग्रोथ में। Turning and loosening of soil bring the nutrients rich soil to the top so that plant can use these nutrients. आप देखिए इसका आंसर आपको यहाँ पे मिल रहा है कि हमें, अ, सॉइल को लूज और टर्न इसलिए करना पड़ता है जिससे न्यूट्रिएंट रिच, ह्यूमस रिच जो सॉइल है वो नीचे से ऊपर की तरफ आ सके। Thus turning and loosening of soil is very important for cultivating of crop. इसलिए हमारा टर्निंग और लूजिंग द सॉइल बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है क्रॉप के कल्टीवेशन के लिए। ओके, सॉरी, या the process of turning और loosening the soil is known as tilling. Okay, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए, आ, वन मिनट, या ये जो प्रोसेस है जिसके थ्रू हम सॉइल को लूज करते हैं या फिर टर्न करते हैं, इसे ही हम कहते हैं टर्न टिलिंग या फिर ploughing. This is done by using a plough. ये कैसे होता है भाई? प्लो के यानी हल की हेल्प से होता है। Plough are made up of wood और आयरन। प्लो आयरन और वुड का बना होता है। If the soil is very dry, अगर सॉइल बहुत ज़्यादा सूखी है तो it may need watering before ploughing. अगर बहुत ज़्यादा सूखी है तो उसमें पहले हम पानी का छिड़काव करते हैं, फिर हम उस पर प्लोइंग करते हैं। The ploughed field may have big clumps of soil called crumbs okay गट्ठर में जो कभी कभार सॉइल प्रेजेंट हो जाती है ना, बहुत टाइट और वो लूज होने का नाम नहीं लेती है तो वो उसको तोड़ना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो प्लोड फ़ील्ड में बहुत सारे बिग क्लम्प्स होते हैं जिसे हम क्रम्स बोलते हैं। बहुत सारे क्लम्प्स होते हैं जिसे हम क्रम्स बोलते हैं। It is necessary to break this crumbs तो ये जो क्रम्स होते हैं, यानी मिट्टी के जो बिग बिग गट्ठर होते हैं, इन्हें तोड़ना बहुत ज़रूरी होता है। It means that levelling the field is beneficial for sowing as well as for irrigation okay soil को लेवल करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और सोइंग के लिए और इरिगेशन के लिए okay levelling of soil is done with the help of leveller okay leveller की हेल्प से लेवलिंग की जाती है सॉइल की। Some time manure is added to the soil before tilling कभी कभी जो मैन्योर होता है वो भी सॉइल में हम ऐड करते हैं टिलिंग के बिफोर जिससे जो मैन्योर होता है वो सॉइल में अच्छी तरह से प्रॉपर वे में मिक्स हो जाता है। The soil is moisten before sowing okay sowing से पहले भी हम सॉइल को मॉइस्ट करते हैं। अब एग्रीकल्चर इम्प्लीमेंट्स क्या होते हैं? एग्रीकल्चर के टूल्स क्या क्या होते हैं? Before sowing the seed it is necessary to big sorry break soil clumps to get better yield sowing के पहले सीड को सो करने से पहले ये बहुत ही ज़रूरी है कि आप सॉइल के बड़े बड़े गट्ठर को तोड़ लो, ठीक है बेटर यील्ड के लिए। यह बहुत सारे टूल्स के थ्रू हो सकता है, लेकिन इसके लिए तीन टूल्स आपके बुक में दिए गए हैं जो आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा एग्जाम में। वो है प्लो, हो और कल्टीवेटर, ठीक है, प्लो, हो और कल्टीवेटर। ओके, प्लो क्या होता है? This is being used since ancient time for tilling the soil. जो प्लोइंग है ये बहुत ही पहले से यूज होता है, बहुत ही एंशियंट टाइम से हमारे सॉइल को टिल करने के लिए। Adding fertilizer to the soil, fertilizer add करना होता है सॉइल क्रॉप्स में तब भी यूज़ होता है, वीड्स रिमूव करना होता है तब भी यूज़ किया जाता है, ओके, और सॉइल को टर्न करने के लिए भी। This is made of wood and is drawn by a pair of bulls. ये लकड़ी से बना होता है, वुड का बना होता है और इसे पेयर ऑफ बुल एक्चुअली इसे ड्रॉ करते हैं, यानी चलाते हैं इन्हें pair of bull. Other animal horses and camel, bulls के अलावा हॉर्सेस और कैमल्स के द्वारा भी चलाया जाता है। It contain a strong triangular iron strip. इसमें एक स्ट्रॉन्ग ट्रायंगुलर आयरन स्ट्रिप होता है जिसको हम प्लोशियर कहते हैं। The main part of the plough is a long log of wood which is a plough shaft. सबसे मेन पार्ट हमारे प्लो का होता है plough shaft, okay sorry I mean या प्लो शाफ्ट, जो एक लॉन्ग लॉग ऑफ वुड होता है, जो जिसका हैंडल जो होता है ना, एक एंड पे हैंडल होता है उसके, मैं आपको दिखाऊंगी अभी, देखिए पहले अभी मैंने आपको क्या पढ़ाया, पहले मैंने आपको बताया प्लो शेयर, देखिए ये हमारा प्लोशेयर दिख गया आपको, ट्रायंगल टाइप का। पहले तो ट्रायंगल टाइप का दिख रहा है, इसी से इस, ये वाला जो पार्ट है ना, हाँ ये पूरा, ये हमारा क्या है, प्लोशेयर है, ठीक है। और इसी से हमारे जो सॉइल होगा वो क्या होगा, टिल होगा या फिर प्लो होगा। चलिए अब हम मैं आपको प्लो शाफ्ट दिखाती हूँ। यही है एक long log of wood which is attached to plowshare. Okay, the main part of the plough is a long log of wood which is a plough shaft. This is a handle at one end of the shaft. इस shaft के एक एंड, एक एंड पे हैंडल होता है। There is a handle at one end of the shaft. Okay, the other end is attached to a beam which is placed on the bull neck. Okay, देखिए यहाँ पे, हम्म, या वेयर आर वी, हाँ या तो देखिए ये जो हमारा प्लोशेयर होता है ना, नहीं प्लो शाफ्ट, इसमें दो एंड होते हैं। एक एंड में होता है हमारा एक हैंडल, ओके, पकड़ने के लिए, ठीक है, ये वाला, ये दबाए रखने के लिए होता है इस पे ये वाला, ठीक है। और दूसरे तरफ भी एक हैंडल होता है, यानी ये वाला, ठीक है। ये वाला एक्चुअली होता है ना, जैसे ये वाला हमारा हल है, ये तो प्लो करेगा, लेकिन इसको दबाए रखने के लिए ये हैंडल होता है। लेकिन इसके बाद जो एक ये वाला बीम होता है ना, हाँ, इसको हम बुल के नेक पे कह रखते हैं। इसलिए कहा जा रहा है कि जो प्लो शाफ्ट होता है उसमें दो, दोनों एंड के तरफ एक एक हैंडल होते हैं, उसमें से एक हैंडल जो होता है उसे हम बुल की नेक पे प्लेस करते हैं, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं। One pair of bull and a man can easily operate the plough. अगर आपके पास एक जोड़ा बैल रहेगा और एक आदमी रहेगा तो वो ईजिली प्लो को ऑपरेट कर सकते हैं। The indigenous wooden plough is increasingly being replaced by iron plough nowadays. ठीक है, अब जो वुडन प्लो है वो आज के दिन में आयरन प्लो के मतलब वुड के जगह हम लोगों ने आयरन का यूज़ कर रहे हैं आज, और नाउडेज हम उसी से प्लो का मतलब उसी से अपने लैंड को टिल करते हैं आयरन प्लो की हेल्प से। ओके, हो क्या होता है, चलिए। It is a simple tool which is used for removing weed and and for loosening the soil. ये एक सिंपल टूल होता है जिसका हम यूज़ करते हैं वीड्स को रिमूव करने में और सॉइल को लूज करने में। It has a long rod of wood and iron. जो इस पे एक लॉन्ग रड होता है और वुड होता है आयरन का, ओके, वुड का या फिर आयरन का। A strong broad and bent plate of iron is placed to its end and Work like a blade, it is pulled by animal. देखिए इसका भी जो होता है ना, इसका भी वर्क वही होता है, ठीक है, सारी चीज़ें सेम होती हैं, ये भी एनिमल के द्वारा होता है। बस इसमें तीन चार चीज़ें मैं आपको बता दूँ जो मैंने देखा है। जैसे ये है, ये एक्चुअली, अ, बीम है जो हमारे एनिमल के कंधे पर रखा है। ये बेंट, बेंट प्लेट है जिससे हमारा लैंड टील होगा। तो ये रखा जाएगा बैल पे, ये सॉइल में चला जाएगा। तो ये ग्रिप है, ये ऐसे ऐसे हिलाकर इसको रोकने या फिर चलने का काम कराता है। ओके, ये बेंट प्लेट है, ये हैंडल है, ये रड है, ये बीम है, सारी चीज़ें आपको दिख रही होंगी। इसी को हम कहते हैं हो। चलिए अब कल्टीवेटर देख लेते हैं। Nowadays ploughing is done by tractor driven cultivator. आज के दिन में जो प्लोइंग है वो ट्रैक्टर के ड्राइवन कल्टीवेटर के द्वारा किया जाता है। ये जो कल्टीवेटर है ये हमारा टाइम और लेबर दोनों बचाता है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो। सोइंग, अब देखिए सोइंग पे चलते हैं, प्रिपरेशन ऑफ सॉइल होता है पूरा खत्म। Sowing is an important part of crop production. जो सोइंग है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारे crop production का। Before sowing good quality and clean and healthy seed of a good variety are selected. Sowing से पहले हम अच्छे गुड क्वालिटी क्लीन और हेल्थ, हेल्दी सीड को क्या करते हैं भाई, वेराइटी सिलेक्ट करते हैं। Farmer prefer to use seed which give high yield. Farmer उन सीड का यूज़ करने के लिए हमें बोलते हैं जो एक्चुअली हाई यील्ड देता है। तो सिलेक्शन ऑफ सीड कैसे होता है ये मैं आपको, अ, स्पीड अप में बता देती हूँ कि जो सीड होता है ना उसके अंदर उसको पानी में भिगोया जाता है। जब पानी में उसको डाला जाता है तो कुछ सीड डूब जाता है, कुछ ऊपर रह जाता है। तो जो ऊपर रह जाता है वो एक्चुअली हॉलो होता है, यानी अंदर से खोखला होता है, तो वो हमें कोई यील्ड देने वाला है नहीं, तो उसको हम छांट लेते हैं। और जो भारी होता है यानी उसके अंदर में पूरा हमारा कॉटिलन, कॉटिलेडन वगैरह प्रेजेंट है जो हमें हाई यील्ड देगा, उसे हम सिंपली सेपरेट कर लेते हैं और उसे सो किया जाता है। One day I saw my mother put some gram seed, चने के सीड को in a vessel and pour some water on them. After a few minutes some seed started to float on top. I wondered they why some seed float on water. उसे याद आ जाता है। ओके, एक्टिविटी आपको खुद करनी है। Are there seed which float on water, would those be lighter and heavier than those which sink? Which would be lighter? जो तैर रहते ऊपर भाई। Damaged seed become hollow and thus lighter, therefore they float on water. Okay, this is a good method for separating good healthy seed for damaged one. Before sowing, one of the most important task is to know about the tools used for sowing. Okay, ये बहुत ही अच्छा मेथड है जिसके द्वारा हम हेल्दी और गुड सीड को सेपरेट करते हैं डैमेज से। और इस सोइंग से पहले हमें ये जानना है कि एक्चुअली कौन-कौन से टूल्स आज के दिनों में या फिर यूज़ किए जाते हैं फार्मर के द्वारा सोइंग के लिए। तो ट्रेडिशनल टूल, ट्रेडिशनल टूल है the tool use traditionally for sowing seed shaped like a funnel. आज जो एक्चुअली ट्रेडिशनली जो टूल, आज नहीं मतलब ट्रेडिशनली जो टूल यूज हुआ जा रहा है बहुत दिनों से, जो यूज हो रहा है वो टूल सोइंग सीड के लिए वो सिंपली एक शेप होता है उसका, कुछ फनेल टाइप का, ठीक है, फनेल टाइप का। ओके, ये है हमारा funnel. Okay, this seed are filled into the funnel passed. देखिए यही है हमारा फनल। यहाँ पे कभी कभार हमें कोई चीज़ डालना वगैरह होता है तो एक फनल होता है ना, कुछ ऐसे वाला फनल आपने घर में देखा होगा, ओके, या फिर देख सकते हैं स्क्रीन पे, ये हमारा है फनल। कहाँ थे हम? या तो उस फनल टाइप का शेप होता है जिसमें सीड को डाला जाता है और उसको दो तीन पाइप से इसको गुजारा जाता है। जैसे देखिए मैं आपको बता देती हूँ, ये तो बैल है, सारी चीज़ें वैसे ही रहेंगी जैसा दिख रहा है। फनल मैं दिखाती हूँ, फनल है ये, यहाँ से सीड डालेंगे, ये ऐसे नीचे जाएगा, नीचे जाने के बाद ये यहाँ पे तीन चार पाइप्स में बंट जाता है, ठीक है। सारे पाइप्स में सीड जाएगा और सबकी शार्प इंड होती है, यानी यहाँ पे जो इंड होगा ना वो बहुत ही शार्प होता है। वन मिनट, यहाँ पे जो इंड होगा वो बहुत ही शार्प होगा, वो जो सीड होता है उसको एकदम पायर्स कर देता है, यानी अंदर घुसा देता है और फिर सॉइल से वो कवर्ड हो जाता है। Okay, The seed are filled into the funnel, passed down through two to three pipes having sharp end. These end pierce into the soil and placed seed there. Okay, अब सीड ड्रिल क्या होती है? सीड ड्रिल क्या होती है, चलिए देखिए। Nowadays the seed drill is used for sowing with the help of tractor. This sow the seed uniformly at equal distance and depth. It ensure that seed get covered by the soil after sowing. This protect seed from being eaten by bird. Sowing by using a seed drill save the time and labor. Okay, देखिए होता क्या है कि ट्रैक्टर के द्वारा इसको ड्राइव किया जाता है। इसके दांत कैसे हैं देख रहे हैं ना आप, दांत नहीं मतलब ये जो यहाँ पे है, ये एक्चुअली लैंड को कुछ ऐसा ही जैसा नीचे में बनाया हुआ है इसने, ऐसा बनाएगा और ऐसा जब बनता है ना तो सीड को यहाँ से गिरा दिया जाता है, ठीक है। सीड को ऐसा गिराया जाएगा कि ये यहाँ पे गिर जाए, जब यहाँ से गिरता है तो फिर ये जब पास आउट होता है तो इस सीड को सिंपली सॉइल में मिक्स कर देता है। ओके, समझ गए। This protect seed from being eaten by birds. ये कैसे, अ, ये जो बर्ड्स को सीड खा जाने, जैसे अगर कहीं सीड रख दोगे तो बर्ड खा जाएगी ना, ऐसे सॉइल के नीचे कवर हो जाता है तो नहीं खा पाती है। Sowing by using a seed drill save time और लेबर, ये भी हमारा टाइम और लेबर बचाता है। बूझो जो है ना उसके पास एक नर्सरी है, यानी उस, उसने कहीं एक नर्सरी देखा था उसके स्कूल के पास, जिसमें छोटे छोटे प्लांट्स को ग्रो किया जाता था बैग्स में। Seeds of few plants such as paddy are first grow in nurse, sorry, nursery. When they grow into seedlings, they are transplanted, they are transplanted to field manually. Some forest plant and flowering plant are also grow in nursery. कुछ ऐसे प्लांट होते हैं ना जो डायरेक्ट फील्ड पे ग्रो नहीं कर सकते, उनको आपको छोटे पैकेट्स में पूरे प्यार से ग्रो करवाना होता है, ठीक है। अब जब वो जब ग्रो हो जाएँगे तब आप उनको फिर फील्ड पे मैनुअली हाथ से लगा सकते हो। ओके, चलिए आगे चलते हैं। Appropriate distance between the seed is necessary to avoid overcrowding of plant.
एक, एक सीड से दूसरे सीड के बीच का डिस्टेंस बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर एक ही जगह पे बहुत सारे सीड अगर हम गिरा देते हैं तो वहाँ पे उतना सारे प्लांट्स हो जाएँगे जो ओवर क्राउड हो जाएँगे, ना तो वो अच्छा से ग्रो हो पाएगा, ना तो उसमें कोई भी हमारा मतलब जो भी प्रोडक्शन यानी क्रॉप है वो भी हमें नहीं दे पाएगा। तो ओवर क्राउडिंग ना हो, इसके लिए प्रॉपर अप्रोप्रिएट डिस्टेंस इंपॉर्टेंट है। This allow plant to get sufficient sunlight. ये अगर अप्रोप्रिएट डिस्टेंस पे रहेगा तो ये प्लांट्स को मतलब सनलाइट, सफिशिएंट सनलाइट लेने में भी मदद करेगा, न्यूट्रिएंट लेने में मदद करेगा और वाटर लेने में भी मदद करेगा। At times a few plants may have to be removed to prevent overcrowding. कभी कभार तो कुछ प्लांट्स को हटाना पड़ता है क्योंकि वो ओवर क्राउडिंग कर देते हैं। अब चलते हैं adding manure and fertilizer. The substance which are added to the soil in the form of nutrients for the healthy growth of plant are known as manure and fertilizer. वो सब्सटेंस जो हम प्लांट में उनके हेल्दी ग्रोथ के लिए, सॉइल के फर्टाइल के लिए ऐड करते हैं, उसे हम कहते हैं फर्टिलाइजर या फिर manure. I saw healthy crops growing in a farm. In a neighbouring farm the plants were weak. Why do some plants grow better than others? देखिए, soil supply minerals nutrients to the crop plants. जो सॉइल होता है ना वो मिनरल्स या फिर न्यूट्रिएंट्स हमारे क्रॉप प्लांट्स को देता है। These nutrients are essential for the growth of plant. ये जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं प्लांट के ग्रोथ के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। In certain area farmer grow crops after crop in the same field. Okay, एक ही फील्ड में जब एक के बाद दूसरा क्रॉप्स ग्रो करवाया जाता है फार्मर के द्वारा, तो अब देखिए अगर पॉट में, पॉट कोई पॉट है उसमें पाँच रोटी रखी हुई है, पाँच रोटी रखी हुई है तो आपको अगर उसको खाना है, ठीक है, तो अगर आप एक एक करके खाते चले जाओगे तो वो ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। लेकिन वैसे ही सॉइल में जो न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट होता है ना वो धीरे धीरे ख़त्म हो रहा होता है, तो उसमें हम फर्टिलाइज़र या फिर मैन्योर डालकर उनकी उसकी फर्टिलिटी को मेंटेन करते हैं। इसलिए हम बार बार जब प्लांट उगाते हैं विदाउट ऐड किए हुए तो उससे न्यूट्रिएंट्स और बार बार प्लांट एब्जॉर्ब करता है, उससे कभी कभार कोई प्लांट को ज़्यादा न्यूट्रिएंट मिल जाता है तो वो हेल्दी ग्रो कर जाता है, और अगर कम मिलता है तो वो वीक रह जाता है। कंसेप्ट क्लियर। चलिए कहाँ थे हम? Continue cultivate of crop make the soil poor in nutrients, या मैंने आपको बताया। The field is never left uncultivated और फेलो। फेलो का मतलब होता है खाली। तो जो फील्ड होता है उसको हम कभी भी अनकल्टिवेटेड या फिर फेलो नहीं छोड़ते हैं, जिससे वो नेचुरली फिर रिप्लेनिश्ड हो जाए। तो आप सोचिए न्यूट्रिएंट्स का क्या होगा। Continuous cropping of continuous cultivation of crops make the soil poor in nutrients, therefore farmers have to add manure to the field to replenish the soil with nutrients. This process is called manuring. Improper or insufficient manuring result in weak plant. Okay, मैंने भी आपको जस्ट बता दिया। Okay, मैन्योर, अब ये मैन्योर क्या है, यहाँ पे मैन्योर की डेफिनेशन बताई गई है। Manure is an organic substance. Manure क्या है, एक ऑर्गेनिक सब्सटेंस है obtained from the decomposition of plant and animal waste, जो हमें प्लांट और एनिमल के वेस्टेज से मिलता है। Farmer dumped plant and animal waste in a pit at open place and allow it to decompose. एक ओपन प्लेस पे एनिमल और प्लांट के वेस्ट को फार्मर्स छोड़ देते हैं, उससे क्या होता है, वो डिकम्पोज होता है एक्शन ऑफ बैक्टीरिया से। Okay, The decomposition is caused by some microorganisms. The decomposed matter is used as organic manure. जो decomposed matter होता है, जो एक्चुअली माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के द्वा-, द्वारा डिकम्पोज किया जाता है, उसे हम फिर as a organic manure use कर लेते हैं। You have already learned about vermicomposting in class 6. आप लोग क्लास 6 में वर्मी कंपोस्टिंग के बारे में पढ़ चुके हो। कमेंट में लिख देना, नहीं तो मैं अगले वाला वीडियो लेकर आऊँगी। ओके, एक्टिविटी है, एक्टिविटी में नथिंग है, बस क्या है भाई देख लेते हैं एक बार। Take a moong और gram seed and germinate them. Select 3 equal sized seedling. Take 3 empty glasses and similar vessels. Mark them A, B and C. To, uh, to glass A, add little amount of soil mixed with a little cow dung manure. In glass B, put the same amount of soil mixed with little urea. Fertilizer का नाम है। Take the same amount of soil in glass C without adding anything. Now pour the same amount of water in each glasses and plant and the seedling in them. Keep them in a safe place and water. Water them daily. After 7 to 10 days, observe their growth. देखिए सबसे ज़्यादा ग्रो कौन सा किया है, जिसमें हम लोगों ने यूरिया यूज़ किया था। ओके सॉरी, ओके किया है ना, क्यों? क्योंकि वो उसमें यूरिया वगैरह क्या है, फर्टिलाइज़र है, जो एक्चुअली क्या देता है हमारे, अ, सॉइल को क्या देता है, न्यूट्रिएंट्स देता है। अब न्यूट्रिएंट्स जिस सॉइल में ज़्यादा रहेगा वहाँ पे तो, अ, जो ग्रो होगा क्रॉप्स या फिर जो भी ग्रो होगा वो तो अच्छे से ग्रो होगा ना। चलिए समझ गए होंगे आप। ये एक्टिविटी हम ज़रूर करेंगे, लेकिन कब करें कमेंट में ज़रूर लिखना। ये चैप्टर ख़त्म होने के बाद ही करते हैं, कोई बड़ी बात तो है नहीं। ये, अ, 7 डेज़ का है, कुछ रोज़ करेंगे हो जाएगा, ठीक है। तो ये एक्टिविटी मैं ज़रूर लेकर आऊँगी। ओके, सारी एक्टिविटीज़ हम एक एक करके प्लेस करेंगे। ओके, वेयर वी आर, हाँ, अब फर्टिलाइजर्स क्या हैं? Fertilizers are chemical which are rich in particle, particular nutrients. Fertilizer वो केमिकल्स हैं जो एक्चुअली कोई पार्टिकल न्यूट्रिएंट्स में रिच होते हैं। How are they different from manure? ये मैन्योर से डिफरेंट कैसे होते हैं हम आगे वीडियो में देखने जा रहे हैं। Fertilizers are produce in factories. जो फर्टिलाइजर्स होते हैं इन्हें हम फैक्ट्री में प्रोड्यूस करते हैं। Some example of fertilizer are urea, ammonia sulphate, super phosphate, potash, NPK, यानी नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। ये सारे क्या हैं? ये सारे आपको एग्जाम्पल्स दिए गए हैं फर्टिलाइजर्स के। The use of fertilizers has helped farmer to get better yield of crop such as wheat, paddy and maize. ये जो फर्टिलाइजर्स है इनका जो यूज है ये फार्मर को हेल्प करता है क्रॉप के बेटर यील्ड को बढ़ाने में, ठीक है।
वीट, पैडी, अमेज वगैरह में हम यूज़ करते हैं। But excessive use of fertilizer has made the soil less fertile. लेकिन अगर हम बहुत ही ज़्यादा फर्टिलाइज़र यूज़ करें किए जा रहे हैं सॉइल में, तो वो हमारे सॉइल को लेस फर्टाइल बना देगा। Fertilizer also has become a source of water pollution. Fertilizer, adding fertilizer जो हम अपने क्रॉप्स में यूज़ करते हैं, वाटर पॉल्यूशन का भी कारण बन गया। Therefore in order to maintain, sorry, in order to maintain the fertility of soil, water pollution का कारण बन गया, इसीलिए अगर हम सॉइल की फर्टिलिटी को मेंटेन करना चाहते हैं तो we have to substitute fertilizer with organic manure और लीव्स the field uncultivated. तो हम क्या करें कि कुछ ऑर्गेनिक मैन्योर्स लीव्स ले लें, ठीक है, ऑर्गेनिक मैन्योर ले लें, सॉइल में डाल दें और सिंपली अनकल्टिवेट छोड़ दें, ठीक है। एक क्रॉप और दो क्रॉप्स को उगाने के बीच का जो ड्यूरेशन होता है उसमें ऑर्गेनिक मैन्योर डालकर उसे थोड़ी दिन के लिए फैलो छोड़ दें, यानी उस लैंड पे कोई कल्टीवेशन भाई नहीं होगी, तुम अच्छे से रिप्लेनिश्ड हो जाओ। Okay, the use of manure improve soil texture as well as its water retaining capacity. ये जो मैन्योर होगा ना, ये सॉइल के टेक्सचर को इम्प्रूव करेगा और वाटर रिटेनिंग कैपेसिटी भी बत-, अ, बढ़ाएगा सॉइल में। सॉइल ज़्यादा देर पानी को बांध कर रख सकता है और ये सॉइल में न्यूट्रिएंट्स को भी रिप्लेनिश करेगा, ठीक है। दूसरा मेथड ये है कि आप क्रॉप रोटेशन करो। This can be done by growing different crops alternatively, ठीक है। आप डिफरेंट डिफरेंट क्रॉप्स को अल्टरनेटिव वे में ग्रो करो। अब कैसे आप करोगे? Earlier farmer in northern India use to grow legumes और fodders in one season and wheat in next season, ठीक है। पहले दलहन प्लांट ग्रो करते हैं, फिर कोई क्रॉप्स ग्रो करते हैं। क्यों? क्योंकि ये सॉइल में नाइट्रोजन रिप्लेनिशमेंट करता है। कैसे? क्योंकि जो लेग्यूमिनियस प्लांट होता है ना, उनके नोड्यूल्स में होता है हमारा राइजोबियम बैक्टीरिया, जो सिंपली जो, अ, चलिए नाइट्रोजन को कन्वर्ट करता है यूजेबल फॉर्म में और फिर वो प्लांट के द्वारा यूज़ किए जाते हैं। चलिए ये सारी चीज़ें हम अगली वीडियो में पढ़ेंगे, अगली वीडियो नहीं अगले चैप्टर में, यानी चैप्टर टू में राइजोबियम बैक्टीरिया, नाइट्रोजन साइकिल, सारी चीज़ें आने वाली है। ओके, चलिए अब आगे, अब आगे चलते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे अब देख रहे हैं, अ, फर्टिलाइज़र मैन्योर। फर्टिलाइज़र और मैन्योर में क्या अंतर है? फर्टिलाइज़र एक इनऑर्गेनिक साल्ट है, मैन्योर एक नेचुरल सब्सटेंस है जो एक्चुअली कैटल डंग के डिकम्पोजिशन से और प्लांट रेसिड्यूज से बनता है। Fertilizer is prepared in factories, fertilizer factory में बनता है, जबकि जो मैन्योर है उसे आप फील्ड में भी बना सकते हो। फर्टिलाइज़र ह्यूमस सॉइल को प्रोवाइड नहीं करता, लेकिन जो हमारा मैन्योर होता है वो लॉट ऑफ ह्यूमस प्रोवाइड करता है।
और फर्टिलाइज़र रिच होता है हमारे प्लांट न्यूट्रिएंट्स जैसे नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम में, लेकिन जो मैन्योर होता है वो इन सारे न्यूट्रिएंट्स में सिंपली रिच नहीं होता है, लेकिन उसमें ह्यूमस बहुत ज़्यादा होता है। तो ह्यूमस लेने के लिए हम मैन्योर ऐड कर दें फील्ड में, और नाइट्रोजन के लिए हम अगर लेग्यूमिनियस प्लांट ग्रो कर लें तो कितना अच्छा होगा ना। चलिए अब आगे चलते हैं advantages of man advan advantages of manure. The organic manure is considered better than fertilizer. Okay, this is because, तो कुछ यहाँ पे एडवांटेजेस आपको मैन्योर के दिए गए हैं। क्यों? क्योंकि जो अभी हम लोगों ने जस्ट ऊपर देख लिया कि क्या डिफरेंस है आपके फर्टिलाइज़र और मैन्योर में, ठीक है, तो उसी तरह से मैन्योर का क्या एडवांटेज है, ठीक है। It enhance the water holding capacity of soil. ये हम लोगों ने पिछली बार भी, मतलब पहले हम लोगों ने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया था, जहाँ पे मैंने आपको क्रॉप रोटेशन के बारे में बताया था। Okay, The organic manure is considered better than fertilizer. Okay, this is because first it enhance the water holding capacity of soil. ये improve करता है, क्या improve करता है? Water holding capacity जो soil में होती है उसको enhance करता है, यानी उसको बढ़ाता है। It make the soil porous due to which exchange of gases become easy. ये soil को porous बनाता है, ठीक है। Porous होने के कारण क्या होता है कि exchange of gases easy हो जाता है। Okay, it increase the number of friendly microbes, और ये जितना ज़्यादा लूज होता है या फिर जो ह्यूमस इसमें, मतलब मैन्योर में बहुत ही ज़्यादा ह्यूमस प्रोवाइड करता है ना सॉइल को। अभी हम लोगों ने जस्ट यहाँ पे देखा manure provide a lot of humus to the soil. तो उसी तरह से जो मैन्योर अगर हम ज़्यादा से ज़्यादा डालेंगे तो ह्यूमस रहेगा, और ह्यूमस क्या होता है एक्चुअली डिकम्पोज होता है। डिकम्पोज कौन करता है? बैक्टीरिया करता है। वो बैक्टीरिया जो एक्चुअली जो चीज़ होती है, जैसे कोई भी डंग हो गया क्या एनिमल का या फिर ह्यूमन बीइंग का, तो उसको सिंपली सिंपल सब्सटेंस में तोड़ता है। फिर वहाँ पे कुछ माइक्रोब्स जो फ्रेंड होते हैं, जैसे अर्थवॉर्म हो गया या फिर कुछ बैक्टीरियाज हो गए, तो उनका भी नंबर इंक्रीज करता है सॉइल में। और यहाँ तक कि सॉइल के टेक्सचर को मतलब एक तरह से इम्प्रूव करने में बहुत काम करता है। कौन? हमारा मैन्योर। तो हम लोगों ने चार एडवांटेज देखे। पहला, वाटर होल्डिंग कैपेसिटी को इन्हेंस करता है। दूसरा, सॉइल को पोरस बनाता है जिससे exchange of gases become easy. Third था हमारा नंबर ऑफ फ्रेंडली माइक्रोब्स की संख्या को बढ़ाता है। और चौथा था कि सॉइल के टेक्सचर को इंक्रीज करता है। ओके, अब इरिगेशन, इरिगेशन क्या होता है चलिए देखते हैं। All living being need water to live. Water is important for proper growth and development. Water is absorbed by plant roots. Along with water, minerals and fertilizers also are also absorbed. Plant contain nearly 90% water. Water is essential because germination of seed does not take place under dry condition. Nutrients dissolve in water and are transported each part of the plant. सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स को पानी चाहिए होता है जीवित रहने के लिए, और जो पानी होता है वो इम्पोर्टेंट ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। वाटर प्लांट रूट जो होता है ना, वो एब्जॉर्ब करता है वाटर को रूट मतलब सॉइल में हम लोगों ने पानी डालते हैं ना, जब पानी डालते हैं तो वो एब्जॉर्ब होता है रूट के द्वारा, लेकिन बस पानी एब्जॉर्ब नहीं होता, इसके साथ साथ मिनरल्स और फर्टिलाइज़र भी एब्जॉर्ब होते हैं। प्लांट में हमारा 90% वाटर होता है और ये बहुत ही इसेंशियल होता है सीड के जर्मिनेशन के लिए, क्योंकि अगर सूखा कंडीशन रहेगा, ड्राई कंडीशन रहेगा तो वहाँ पे सीड ग्रो नहीं करती हैं। Okay, nutrients dissolve in water are transported to each part of the plant. जो न्यूट्रिएंट्स हमारे पानी में डिजॉल्व होते हैं वो फिर ईच पार्ट ऑफ प्लांट चले जाते हैं। कैसे कैसे कि रूट में हम लोगों ने एब्जॉर्व किया, फिर वो स्टेम में जाएगा, स्टेम से ब्रांच, ब्रांच से लीव्स, हर जगह चला जाता है। ओके, कहाँ थे हम? Water also protect the crop from both frost and hot air current. Water हमारे प्लांट को, अ, बचाता है फ्रॉस्ट से। पाला होता है ना, उसे फ्रॉस्ट कहते हैं इंग्लिश में, फ्रॉस्ट और हॉट एयर करंट। जब हॉट एयर करंट होता है ना, बहुत ही ज़्यादा जब हवा, बहुत ही गर्म हवा बहुत तेज़ी से बहती है, तो वो सॉइल को ड्राई, सॉइल को नहीं, प्लांट के लीव्स को ड्राई कर देती है। हॉट रहेगा तो, तो वाटर रहता है तो हॉट एयर करंट से भी प्लांट को बचाता है। To maintain the moisture of the soil for healthy crops growth, field have to be watered regularly. लेकिन उसके लिए हमारे सॉइल में मॉइस्चर रहनी चाहिए, यानी नमी रहनी चाहिए, हमारा सॉइल भीगा रहना चाहिए, वाटर सॉइल में प्रेजेंट रहना चाहिए। उसके लिए हमें रेगुलर इंटरवल पे वाटर को सॉइल में डालना होगा। The supply of water to crops at regular interval are nothing called sorry irrigation. तो जो हम रेगुलर इंटरवल पे पानी सप्लाई करते हैं ना पेड़ को, अगर हम एक बार पेड़ लगा दें और फिर आप उसको छोड़ दोगे तो क्या वो ग्रो करेगा कभी? नहीं करेगा ना। लेकिन अगर हम रेगुलर इंटरवल पे उसको पानी सप्लाई करते रहें तो तब तो वो बिल्कुल ग्रो करता है, तो उसी हम कहते हैं irrigation. The supply of water to crops at regular interval is called irrigation. The time and the frequency of irrigation varies from crop to crop, soil to soil and season to season. Okay, crop से एक क्रॉप और दूसरे क्रॉप किसी को कम और किसी को ज़्यादा पानी की ज़रूरत होगी। उसी के साथ साथ अगर सॉइल आपका नमी वाला है तो उसमें कम भी पानी दोगे तो चलेगा, लेकिन सॉइल ड्राई है तो ज़्यादा देना होगा। उसी के साथ साथ season to season, rainy season है तो पानी कम दोगे, नहीं भी दोगे तो चल जाएगा, लेकिन अगर गर्मी का मौसम है तो पानी ज़्यादा से ज़्यादा देना होगा क्योंकि इवेपोरेशन बहुत होता है। ठीक है, चलिए, वाई इट इज़ सो, ऐसा क्यों? Could it be due to the increased rate of evaporation of water from the soil and the leaves? मैंने अभी जस्ट आपको बता दिया। I am very careful. देखिए मैं एक बात बोलती हूँ आपको, आपको भी अगर आपने कोई, अ, प्लांट वगैरह लगाया है ना तो बिल्कुल बूझो की तरह अटेंटिव रहना उसको पानी मतलब वाटर उसको इरिगेट करने में, ठीक है। क्यों पता है? क्योंकि बूझो ने क्या किया, प्लांट लगाया था पिछले समर, पिछले साल ठीक है, जब आप सेवन में ही थे उस टाइम इसने पेड़ लगाया था, लेकिन वो पेड़ मर गया क्योंकि सूख के इसने पानी ही नहीं डाला। तो आप मत करना ये गलती। सोर्स ऑफ इरिगेशन, अब आप इरिगेशन का क्या क्या सोर्स है? The source of water for irrigation are well, tube well, pond, lake, river, dam और कैनाल्स। ये सारी चीज़ें क्या है, सोर्स है हमारे इरिगेशन के। ओके, चलिए आगे चलते हैं। अब इरिगेशन के टेक्निक्स के बारे में सीख लेते हैं। इरिगेशन दो तरह का आपके मेथड दिए गए हैं। पहला है हमारा traditional and second is modern method of irrigation. दोनों अभी जस्ट कवर कर लेंगे, दो मिनट का काम है ये। या traditional method of irrigation, traditional method of irrigation उस मेथड ऑफ इरिगेशन को कहते हैं जो बहुत पहले से यूज़ हो रहा है हमारे फील्ड्स वगैरह में। The water available in well, lakes and canal is lifted up by different method in different region for taking to the field. जो वाटर होता है वेल, कुएं में, तालाब में, कैनाल्स में होता है प्रेजेंट, उसको वहाँ से उठा के डिफरेंट डिफरेंट मेथड के थ्रू फील्ड तक ले जाना, इसे ये मैंने इरिगेशन हुआ ट्रेडिशनल मेथड का। कैटल और ह्यूमन लेबर को भी यूज़ किया जाता है इस मेथड में। तो इस यहाँ पे ये जो मेथड होते हैं थोड़े सस्ते होते हैं। पहला होता है हमारा मोट, दूसरा होता है चेन पंप, तीसरा होता है डेकली और चौथा होता है राहत। अभी मैं जस्ट बता देती हूँ मोट क्या होता है। मोट सिंपली आप देख सकते हो, मोट में ये जो आदमी है ये सिंपली पानी निकाल रहा है और डायरेक्ट फील्ड में डाल रहा है, ठीक है, डाल रहा है। तो ये हमारा मोट है डायरेक्टली। चेन पंप क्या होता है? चेन पंप उसे हम कहते हैं कि जैसे देख सकते हैं यहाँ पे पानी निकाल रहा है और उससे हम लोगों ने एक बड़ी सी ये वाला जो आप देख रहे हो ये पाइप को अटैच किया है, जिससे ये जो पानी है ये फील्ड तक जा रहा है, ठीक है। डेकली क्या होती है? डेकली होती है क्या, एक तरफ आप इसे स्टोन बांध देते हो, यहाँ पे बाल्टी है, इसको लिफ्ट अप करोगे तो ये नीचे चला जाएगा। जब इसमें पानी भर जाएगा तो स्टोन का तो वेट ज़्यादा है, स्टोन का वेट ज़्यादा है तो ये आ जाएगा नीचे और ये फिर आ जाएगा ऊपर, और आप इसको सिंपली फिर खेत में डाल सकते हो। ओके, डेकली, डेकली बता दिया मैंने। राहत देख लेते हैं। राहत क्या होता है, इसमें ना ऐसे होते हैं बने हुए, एक चक्का है जिसमें हम लोगों ने बहुत सारे बाल्टी को अटैच कर दिया है। इसके बाद यहाँ पे एक एनिमल है जो इसको घुमा रहा है, जैसे जैसे इसको घुमाएगा ये भी घूमेगा, और ये घूमेगा तो ये अपने में पानी लेकर फील्ड में गिराते चला जाएगा, नहीं तो इसमें गिराएगा ये फिर हमारे फील्ड से अटैच हो जाएगा। समझ गए आप? Pump are commonly used for lifting water. Pump का हम सिंपली यूज़ करते हैं वाटर को लिफ्ट करने के लिए। Diesel, biogas, electricity and solar energy is use to run these pumps. Okay, अब देखिए मॉडर्न मेथड। मॉडर्न मेथड आज जो हम लोग मेथड यूज़ कर रहे हैं उसमें दो मेथड आते हैं, एक आता है हमारा स्प्रिंकल सिस्टम, दूसरा आता है ड्रिप सिस्टम। ओके, मैं पहले स्पीड अप में बता दूं कि स्प्रिंकल सिस्टम जो होता है ना, हम लोग वाटर सोर्स से, जैसे हमारे हमारे पास वेल है तो हम लोगों ने वहाँ से पानी को वेल से निकालने का जुगाड़ किया। उसके बाद हम लोगों ने परपेंडिकुलर पाइप्स को कुछ ऐसे अटैच कर लिया, ठीक है, परपेंडिकुलर रहना चाहिए। उसके बाद हम लोगों ने इसमें नोजल्स लगाए। ऐसा नोजल्स था जिसके चारों तरफ छेद छेद थे, कुछ ऐसे, एक मिनट, या ऐसे ऐसे करके पोर्स थे चारों तरफ। और जब ये घूमता था और जब प्रेशर क्रिएट करता था तो इसे झरना के जैसा पानी गिरता था। तो ऐसे करके प्लांटेशन वगैरह में स्प्रिंकल सिस्टम, स्प्रिंग का मतलब होता है छिड़कना, तो ये छिड़क छिड़क के पानी पूरा इरिगेट कर, करता है फील्ड को, तो इसको कहते हैं हम लोग स्प्रिंकल सिस्टम। लेकिन ड्रिप सिस्टम क्या होता है? ड्रिप सिस्टम में जो सिस्टम होता है उसका हम सिंपली ड्रॉप बाय ड्रॉप पानी गिराते हैं, ठीक है, एक एक बूंद पानी डायरेक्ट प्लांट के रूट्स पे गिरेगा, ठीक है, वैसे होता है। चलिए एक बार स्पीड अप में देख लेते हैं। Sprinkle system, this system is more useful on the uneven land where sufficient water is not available. Okay, ये जो सिस्टम है ये बहुत ही यूजफुल है उन जगहों के लिए जहाँ पर वाटर सफिशिएंट, अ, मतलब अमाउंट में अवेलेबल नहीं है, जितना चाहिए उतना अवेलेबल है नहीं। इसमें perpendicular, the perpendicular pipes having rotating nozzles on the top are joint to the main pipeline at regular interval. When water is allowed to flow through the pi-, main pipe under pressure with the help of pump, it escapes from the rotating nozzles. It gets sprinkled on the crops as if it running. Okay, running जैसे बारिश होती है ना, वैसे ये पूरा फील्ड में स्प्रिंक कर जाता है। Sprinkle is very useful for lawn, coffee plantation and several other crops. Okay, drip system, in this system, इस सिस्टम में जो वाटर होता है ना ड्रॉप बाय ड्रॉप रूट्स के एकदम नियर में गिरता है, ठीक है, इसलिए हम इसको ड्रॉप बाय ड्रॉप गिरता है, इसलिए हम इसे ड्रिप सिस्टम कहते हैं। ये बहुत ही बेस्ट टेक्निक है फ्रूट्स, प्लांट्स और गार्डन्स को और यहाँ तक कि ट्रीज़ को भी, अ, इरी-, इरिगेट करने के लिए। और ये एक तरह का वरदान है, यानी water is not wasted at all, water बहुत ही कम वेस्ट होता है, होता ही नहीं है इसमें। It is boon in region where availability, availability of water is poor. और ये एक तरह का वरदान है उस रीजन के लिए जहाँ पर जो वाटर है, वाटर का जो अमाउंट है वो बहुत ही ज़्यादा पुअर है। पुअर का मतलब होता है मतलब वहाँ पे वाटर सफिशिएंट अमाउंट में अवेलेबल है नहीं, या फिर वाटर अवेलेबल ही नहीं है वहाँ, होगा लेकिन बहुत ही कम अमाउंट में। ओके, अब देखिए प्रोटेक्शन फ्रॉम वीड्स और हार्वेस्टिंग, स्टोरेज, ये तीन चीज़ अब हमारा बचा हुआ है, जल्दी जल्दी देख लेते हैं इसको। चलिए वीड्स, वीड्स क्या होता है? आर कॉल्ड वीड्स, जैसा कि आप यहाँ पे देख भी सकते हो लिखा हुआ है। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। Boojho and Paheli went to a nearby wheat field and saw that there were some other plants in the field growing with wheat plant. तो बूझो और पहेली एक बगल वाले वीट फील्ड पे जाते हैं जहाँ पे वो देखते हैं कि प्लांट्स के साथ साथ कुछ वीट प्लांट यानी जो हमारा मेन क्रॉप्स है उसके साथ साथ और भी कोई दूसरा प्लांट ग्रो हो गया है, तो वो ग्रो हो चुका था, तो उन्हें ये पता नहीं है कि वो क्या है। तो बूझो कहता है कि क्या ये जो प्लांट इसके साथ ग्रो हुए हैं इनको कोई पर्पस के लिए लगाया गया है, क्या इनका कोई यूज है? तो in a field many other undesirable plants may grow naturally along the crops. ठीक है, तो फील्ड में बहुत सारे अनडिजायरेबल, ओके, इसका मतलब होता है अनयूज, जिसका कोई यूज नहीं हो, वो नेचुरली ग्रो हो गए। ठीक है, वो नेचुरली ग्रो हो जाता है हमारे क्रॉप्स के साथ और उसे ही हम कहते हैं नथिंग आर वीड्स। ओके, The removal of weeds is called weeding. हम वीड्स को रिमूव करेंगे वहाँ से, ठीक है, क्यों करेंगे अभी जस्ट हम लोग देखने जा रहे हैं, ठीक है। तो वीड्स को जो हम रिमूव करेंगे उसे हम कहते हैं weeding. Okay, weeding is necessary, weeding बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि weeds compete with crops plant for water, nutrients, space and light. Okay, अगर वो वहाँ पे ग्रो हो जाता है तो उसे भी भाई वो भी प्लांट है, वही फोटोसिंथेसिस करेगा, उसे भी सनलाइट चाहिए, तो क्या होगा ना कि वो एक्चुअली कंपटीशन करेगा। किस चीज़ के साथ कंपटीशन करेगा वो? एक्चुअली वो कंपटीशन करेगा वाटर के साथ, सनलाइट के साथ, स्पेस घेरेगा, बहुत सारी चीज़ें जो हमारे वीट प्लांट्स को यूज़ करनी चाहिए वो भी यूज़ करेगा। तो ये सारी प्रॉब्लम्स के लिए हम वीड्स को रिमूव करते हैं। Some weeds interfere even in harvesting and may be poisonous for animal and human being. और कभी कभार तो हार्वेस्टिंग के टाइम पे कुछ वीड्स साथ में कट जाते हैं जो छोटे होते हैं। ऐसे तो बड़े वाले को जो फार्मर्स होते हैं वो सेपरेट करते हैं, लेकिन कुछ जो स्मॉल स्मॉल होते हैं ना वो अगर आ जाते हैं तो पॉइजनस होते हैं ह्यूमन के लिए और कभी कभार एनिमल्स के लिए भी। Farmers adapt many ways to remove weeds and control their growth. Farmer ने बहुत सारे वेज के थ्रू वीड्स को एक्चुअली एक तरह से कंट्रोल करते हैं, उसके ग्रोथ, ग्रोथ को और वीडिंग का प्रोसेस करते हैं। कैसे कैसे? तो पहला तो है टिलिंग। देखिए टिलिंग क्या होती है मैं आपको एकदम डिस्क्राइब करके बताती चलूंगी, दो तीन प्रोसेस जो फार्मर्स करते हैं वही है। Tilling, tilling before sowing of crops help in uprooting and killing of weeds. Tilling का मतलब क्या होता है, वो जो हम सिंपली टिल करते हैं। टिलिंग क्या होता है मैंने आपको पहले बता दिया, हल्की हेल्प से हम लैंड को टिल करते हैं। तो अगर आप क्रॉप्स को ग्रो करने से पहले एक बार लैंड को टिल कर देते हो तो वो वीड्स को अपरूट कर देगा, यानी उस, उनकी जड़ को उखाड़ देता है, उसी के साथ साथ वो सूख जाते हैं और फिर सॉइल के साथ मिक्सअप हो जाते हैं। ओके, और रिमूवल, वीड्स को रिमूव करने का या फिर लैंड को टिल करके उसको हटाने का एक टाइम होता है, वो होता है कि उसमें फ्लावर्स ना आए हों, क्योंकि टिलिंग करने के टाइम अगर उसके फ्लावर्स नीचे गिर गए तो फिर उससे न्यू प्लांट ग्रो हो जाता है। ओके, या the manual removing includes physical removal of weeds by uprooting और cutting them close to the ground from time to time. Manual removing भी आप कर सकते हो। अब आप मैनुअल रिमूविंग कैसे करोगे? मैनुअल का मतलब होता है हाथ से। सिंपली आप उसको, उसका जो जड़ है वो सही अगर आप उसको अपरूट कर दो यानी उसको उखाड़ लो तो उससे क्या होगा कि वो जो हमारा वीड है वो क्या होगा, रिमूव हो जाएगा। ठीक है, लेकिन आपको उसको टाइम टू टाइम हटाना होगा। This is done with the help of खुरपी, ये खुरपी की हेल्प से किया जाता है। A seed drill is also use to uproot weed. Seed, seed drill तो ऑब्वियसली यूज होगा ही, क्योंकि वो एक तरह से, अ, शार्प एजेस वाला होता है। अगर आप उस पूरे सॉइल को टिल कर दो ना तो वो पूरा वीड टूट ही जाएगा। Weeds are also controlled by using certain chemicals called weedicides. Weeds को केमिकल के द्वारा भी, अ, कंट्रोल किया जाता है, उसे हम कहते हैं वीडिसाइड्स।
Like two to four days. There are spray in field to kill the weeds. ये एक्चुअली एक केमिकल होता है, इसे दो से चार दिन पर अगर आप खेत में छिड़क देते हो, फील्ड में छिड़क देते हो, तो ये वीड्स को किल कर देता है। They do not damage the crops, ये हमारे क्रॉप्स को भी डैमेज नहीं करता है। The weedicides are dilute with water to the extent required and spread in the field with a sprayer. ये जो वीडिसाइड्स होता है, ये जो केमिकल होता है, इसे हम पहले तो सिंपली वाटर के साथ मिक्स करते हैं, ठीक है, डाइल्यूट करते हैं, मिक्स करते हैं जितना हमको चाहिए, फिर उसको पूरे फील्ड में छिड़क देते हैं, ठीक है। Do weedicides have any effect on person handling the weedicide spray? बूझो का क्वेश्चन है कि जो वीडीसाइड हम, जो केमिकल हम यूज करने जा रहे हैं वो प्लांट्स को तो हम नहीं करेगा, लेकिन क्या वो जो यानी ह्यूमन जो यूज उसको स्प्रे करेगा, क्या उसको जो पकड़ा हुआ होगा उसका स्प्रे, ठीक है। देखिए जहाँ पे ये आदमी यहाँ पे स्प्रे कर रहा है तो ये देख सकते हो अपने चेहरे को कैसे ढका हुआ है, क्यों? क्योंकि ये जो वीडीसाइड से स्प्रे कर रहा है ये ह्यूमन के लिए थोड़ा पॉइजनस होता है, इसलिए। As already mentioned, the weedicides are sprayed during the vegetative growth of weeds before flowering and seed formation. Okay, spraying of weedicides may affect the health of farmers, बता दिया मैंने. So they should use these chemicals very carefully. They should cover their nose and mouth with a piece of cloth during spraying of these chemicals. Okay, उन्हें क्या करना चाहिए, अपने नोज और माउथ को एक बिल्कुल एक पीस ऑफ क्लॉथ से कवर कर लेना चाहिए, क्योंकि वो केमिकल के स्प्रेइंग जो वो केमिकल स्प्रे कर रहे हैं उन्हें हार्म कर सकता है, इसलिए। अब हार्वेस्टिंग क्या होती है? हार्वेस्टिंग एक्चुअली जो हम सॉरी या तो जो हम एक्चुअली जो हार्वेस्ट करते हैं, यानी जो अगर हमारा क्रॉप हो गया राइप तो उसको हम जो हार्वेस्ट करेंगे यानी काटेंगे। The cutting of crop after it is mature is called harvesting. In harvesting crops are pulled out और cut close to the ground. Okay, harvesting में हम सिंपली क्रॉप्स को हाथ से पकड़ते हैं, खींचते हैं और नीचे से जड़ से काट देते हैं, जड़ से ऊपर से। It usually take three to four month for cereals to grow crop to mature. तीन से चार महीने लग जाते हैं एक अनाज को मैच्योर होने में। Harvesting in our country is either done by manually और सिकल और by a machine called harvester. हमारे कंट्री में जो सिकल होता है ना, हंसिया इसको बोलते हैं, आप सिकल आप देख भी सकते हो, ये आप इसे हाथ से चला चला कर काटा जाता है, नहीं तो फिर मशीन हार्वेस्टर की हेल्प से हमारे यहाँ हार्वेस्टिंग होती है। In the harvested crops the grain need to be separated from the chaff. अब तो हमें हमने क्या किया कि उसे सिंपली हम लोगों ने जब हार्वेस्टर से कट करते हैं ना, हम लोग सिंपली उसके दाने को कट कर लेते हैं, लेकिन फिर हमें उसे चाफ यानी उसका जो फूस होता है ना उससे अलग करना होता है, जिसे हम कहते हैं threshing. This is carried out with the help of machine called combine, ठीक है, और फिर ये कॉम्बाइन की हेल्प से किया जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं ये कॉम्बाइन है, which is in fact harvest as well as thresh. जो कॉम्बाइन होता है ना वो हार कभी वो जो होता है ना वो एक ऐसी मशीन, हार्वेस्टर बस हार्वेस्ट करता है क्रॉप को, लेकिन कॉम्बाइन हार्वेस्ट करके चाफ से भी अलग कर देता है। चाफ से अलग करने की प्रोसेस को हम लोग थ्रेसिंग कहते हैं।
Okay, या या after harvesting something stubs are left in the field which are burned by farmers. Paheli is worried. She know that it's cause pollution. It may catch fire and damage the crops lying in the field. कभी कभार हम काटते हैं तो जो हमारे लैंड में बच जाता है ना, उसको क्या करते हैं फार्मर्स, सिंपली उनको बर्न कर देते हैं, जला देते हैं, जो एक्चुअली एयर पॉल्यूशन भी काउज करता है और कभी कभार अगर आग लग जाती है तो वो क्रॉप्स को भी डैमेज कर देता है जो फील्ड में रखे होते हैं अलग से। Farmers with small holding of land do the separation of grain from chaff by winnowing. Okay, देखिए दो चीज़ यहाँ पे आपको दी गई है, जैसे ये जो थ्रेसिंग है और विनोइंग है, ये दो प्रोसेस है। जैसे अगर हम क्रॉप्स को काटते हैं तो ये इसकी डंटी है और ये इसका फ्रूट है, ठीक है, ये हमारा फ्रूट है और इस फ्रूट के ऊपर हमारा फ्रूट का कवर है कुछ ऐसे घिरा हुआ, ठीक है। तो ये जो हमारी डंटी है, यानी ये जो पिंक कलर से मैंने आपको डंटी बना के दिखाई है, फ्रूट से यानी जो हमारा ग्रेन है उससे इसको अलग कर रहे हैं हम, ठीक है, उससे जो इसको अलग कर रहे हैं, जैसे हमने अभी जस्ट इसको पटक पटक के भाई अलग कर लिया तो हमारा सीड बच गया, तो इसे हम कहते हैं थ्रेसिंग। लेकिन अब क्या करना है, यही जो हमारे पास सीड था, मिट गया बस एक मिनट, आ, हाँ, तो ये जो हमारे पास अब सीड बचा है ना, ये सीड, इसके जो बाहर में कवरिंग है ग्रीन वाली, अब आप खाओगे इसे, आप अगर आ, कहते हैं ना उसको गेहूँ हो गया या फिर गेहूँ के बजाय मतलब कोई भी सीड होता है तो वो कोई ना कोई कवर से घिरा हुआ होता है, उसको हटाने के लिए विनोइंग का हेल्प, हेल्प किया जाता है। पहले तो उसको पटक पटक के अलग किया जाता है, फिर इसके लिए इस पर गाय या फिर बैल को चलाया जाता है, जिससे ये जो सीड होता है ना, इससे इसके छिलके अलग हो जाते हैं। अलग तो हो गए छिलके, लेकिन अभी भी मिक्सअप है, उसके लिए विनोइंग का प्रोसेस किया जाता है। विनोइंग का प्रोसेस क्या होता है, हम ना बहुत ज़्यादा गाँव में ऐसा होता है कि जैसे हम कोई एक यूटेंसिल में हम लोगों ने ग्रेन उठाया और उसे ऊपर से गिरा रहे हैं, तो हैवी सब्सटेंस अलग और लाइटर सब्सटेंस अलग गिर जाता है। लाइटर में हमारा चाफ होता है, हैवी में हमारा ग्रेन होता है, तो इसे ही हम कहते हैं विनोइंग। ओके, अब देखिए स्टोरेज देख लेते हैं। स्टोरेज देखिए, हम लोगों ने सारे एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस को तो कर लिया, लेकिन स्टोरेज भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। स्टोरेज में क्या होता है, storage of produce, storage of produce is an important task. Produce का मतलब होता है जो हम लोगों ने अभी तक में गेहूं फसल जो भी बात की ना, वो सारे हमारे प्रोड्यूस थे, अब उनको स्टोर करना है। If the harvested grain are to be kept for longer time they should be safe for moisture. Okay, अगर हमें हार्वेस्टेड ग्रेन्स को ज़्यादा समय तक अच्छे से रखना है तो हमें उन्हें मॉइस्चर से बिल्कुल दूर रखना होगा, इंसेक्ट, रैट्स और माइक्रो ऑर्गेनिज्म से उन्हें बचा कर रखना होगा। हार्वेस्टेड ग्रेन्स में बहुत ही ज़्यादा मॉइस्चर होते हैं, इसलिए उन्हें स्टोर करने से पहले धूप में सुखा लिया जाता है, जिससे उस, उनके मॉइस्चर्स जो होते हैं वो वेपोराइज हो जाते हैं।
If freshly harvested grains are stored without drying, they may get spoiled or attacked by microorganisms, make them unfit for use or for germination. ठीक है, तो एक्चुअली जो सीड्स होते हैं अगर आप उसे विदाउट ड्राइंग किए रख देते हो तो वो सिंपली अटैक्ड हो जाएगा, उस पर ऑर्गेनिजम्स अटैक कर देंगे, बहुत बार फंगस भी पकड़ लेगा और फिर उसे जर्मिनेशन के लिए या फिर आपके खाने के लिए यूज़ के लिए उसे अनफिट बना देते हैं, वो ख़राब हो जाता है। हेंस इसलिए बिफोर स्टोरिंग देम, उन्हें स्टोर करने से पहले the grains are properly drained in the sun to reduce the moisture in them. Okay, this prevent the attack of insect, pest, bacteria and fungi. Insect का मतलब होता है कीड़ा, पेस्ट का भी मतलब होता है वही, ठीक है। बैक्टीरिया जानते हैं, फंगी क्या होता है? फंगी एक्चुअली आप ज़्यादातर देखते होगे मॉइस्टन ब्रेड वगैरह छूट जाता है ना, तो उस पर ग्रे कलर की रुई जैसी परत आ जाती है, ठीक है, वो क्या होता है? That is nothing fungi. Okay, I saw my mother putting some dried neem leaves in an iron drum containing wheat. I wonder why? Because जो नीम के पत्ते होते हैं ना वो दूर रखते हैं इंसेक्ट को हमारे ग्रेन्स से, ठीक है। Farmers store grain in jute bags और मेटेलिक बीन्स। जो फार्मर होते हैं वो ग्रेन्स को जूट बैग या फिर मेटेलिक बीन्स में रखते हैं। लार्ज स्केल पे अगर, अ, फार्मर्स रखते हैं में है जूट बैग और मेटेलिक बीन्स में, लेकिन बहुत ही ज़्यादा लार्ज अमाउंट में ग्रेन है तो उन्हें साइलोस या फिर ग्रेनरीज में प्रोटेक्ट करके रखा जाता है रैट, इंसेक्ट और पेस्ट से। Okay, Dried neem leaves are used for storing food grain at home या for storing large quantity of grains in a big, uh, godowns. Specific chemical treatment are required to protect them from microorganisms and pest. ठीक है, अगर बहुत ही लार्ज क्वांटिटी में हमें ग्रेन को स्टोर करके रखना है, जैसे साइलोज और ग्रेनरीज वगैरह में रखे जाते हैं, तो वहाँ पे केमिकल ट्रीटमेंट किया जाता है। वो केमिकल ट्रीटमेंट से पेस्ट और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो हमारे ग्रेन्स को अनफिट बना रहे हैं ना, वो दूर रहते हैं। ओके, फूड फ्रॉम एनिमल्स। अब हमें एनिमल से भी तो फूड मिलता है, उसके बारे में तो सीखना ही है। अब देखिए, make the table in your notebook and complete it, ये तो आपको करना है। फूड, मिल्क कहाँ से मिलता है भाई, और भी यहाँ पे लिखना है आपको। After completing this table you must have seen that like plant animal also provide us with different kinds of food. जैसे मिल्क हमें कौन कौन देता है? मिल्क हमें देता है cow, buffalo, camel, she goat. She goat का मतलब होता है वो गॉट जो फीमेल होती है, सी कैमल वो कैमल जो फीमेल होती है। अब आप नीचे में यहाँ पे वीट राइस डाल दो, वो कौन देता है भाई हमें? प्लांट देता है, ठीक है। तो बहुत सारे जो ग्रेन्स हम खाते हैं वो प्लांट देता है, और बहुत सारे फूड हमें मिल्क जैसे हो गया वो हमें कौन देता है? एनिमल देता है। मिल्क मीट भी है, मीट हमें कहाँ से मिलता है? एग हमें कहाँ से मिलता है? एनिमल से मिलता है, हेन से मिलता है हमारा हमें एग। तो इसको, इस जब टेबल को आप बनाओगे तो आपको ये पता चलता है कि जो फूड है वो दो जगह से हमें मिलता है, एनिमल और प्लांट दोनों से। Many people living in the coastal area consume fish sorry consume fish as a major part of their diet. Okay, वो लोग जो कोस्टल एरियाज़ में रहते हैं, कोस्टल एरियाज़ हमारे इंडिया में अगर आप यहाँ पे ध्यान दो, चलिए पहले देख लेते हैं, या हाँ कोस्टल एरियाज़ में डाल दो तो केरल, कर्नाटका, ये सारे क्या है, कोस्टल रीजन है। वहाँ पे जो मेजर फूड है उनके डाइट का ना, वो क्या है भाई, फिश है, ठीक है। वो अपने डाइट में ज़्यादातर फिश लेते हैं, बहुत ही मेजर पार्ट है। प्रीवियस क्लास में आप लोगों ने ये भी सीख लिया था कि जो फूड है, about food that we obtain from plant, वो फूड्स के बारे में जो आपको प्लांट से मिलता है। We have just seen that the process of crop production involve a number of state steps like selection of seeds, sowing etcetera. हम लोगों ने ये भी सीख लिया कि जो crop production है वो इन्वॉल्व करता है बहुत सारे स्टेप्स, ओके, जिसे हम क्या कहते हैं, एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस, ओके। जैसे sowing of seed, preparation of soil, आपको एक लाइन में लिखना है एग्जाम में। सिमिलरली उसी तरह से एनिमल को अगर हम, जैसे क्रॉप्स को तो हम फील्ड में उगाते हैं, उसकी सेवा करते हैं, वैसे ही अगर हम एनिमल्स को अपने ही घर में रखने लगे, फिर उनके प्रोडक्ट को लार्ज स्केल पे मतलब बिजनेस करने लगे या फिर खुद का यूज़ के लिए रखने लगे, तो वो भी एक तरह का फार्मिंग ही हुआ, ठीक है, लेकिन हम उसे कहते हैं animal husbandry. Animal reared at home, animal को घर में पाला जाए, फार्म्स में पाला जाए और उन्हें प्रॉपर फूड शेल्टर दिया जाए, okay, have to be provide with proper food, proper food एकदम दिया जाए जो वो खाते हैं, शेल्टर दिया जाए, अच्छा घर दिया जाए उन्हें रहने के लिए और उनकी केयर की जाए। तो जब हम इसे लार्ज स्केल पे करते हैं तो इसे हम कहते हैं एनिमल हस्बेंड्री। चलिए अब एक बहुत ही बड़ा सा ब्लॉक, छोटा सा ब्लॉक है ना, ज़्यादा बड़ा नहीं, पहले ये क्वेश्चन देख लेते हैं। I saw my mother putting dryly, ये तो देख लिया हम लोगों ने। या fish is good for health, fish अच्छा होता है हमारे हेल्थ के लिए क्योंकि कोड लीवर ऑयल होता है ना, फिश से, फिश से ही हमें मिलता है कोड लीवर ऑयल। ये आप बिल्कुल याद रखना, जो विटामिन डी में बिल्कुल ज़्यादा रिच होता है। एक बार रीड कर लेती हूँ। Fish is good for health, fish अच्छा होता है हेल्थ के लिए। We get cod liver oil, हमें कोड लीवर ऑयल मिलता है फिश से जो रिच होता है विटामिन डी में। चलिए हार्वेस्टेड, हार्वेस्ट फेस्टिवल्स देखिए, after three to four month of hard work there comes the day of the harvest. जब किसान जो होते हैं, आप अगर किसान की फैमिली से बिलोंग करते होगे, आपके फैमिली में अगर कोई किसान होंगे तो आप ये चीज़ जानते होगे कि कितना ज़्यादा स्ट्रगल करते हैं क्रॉप उगाने के लिए। तो थ्री और फोर मंथ के हार्ड वर्क के बाद वो दिन आ जाता है जब जो फसल होती है उतनी मेहनत की हमारी वो पक जाती है और उसे अब हमें काटना होता है। The sight of golden field of standing crops laden with grains fill the heart of farmer with joy and the sense of wellbeing. देखिए तो जब जैसे अगर कभी कभार आप देखोगे जब पूरा एकदम ग्रेन हमारा हेल्दी ग्रेन ग्रो हो जाता है, वो कितना अच्छा लगता है फील्ड में, एकदम गोल्डन साइट सी लगती है देखने में, जैसा कि आप देख सकते हो। तो यही जो गोल्डन साइट होती है स्टैंडिंग विथ क्रॉप, क्रॉप के साथ जो लदा हुआ ग्रेन्स होता है, ये जब फार्मर्स देखते हैं तो वो बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाते हैं क्योंकि उन्होंने बहुत मेहनत की हुई होती है इसको बनाने में। और ये जब वो देखते हैं ना तो उनका हार्ट पूरा खुशी से और मतलब खुशी खुशी से भर जाता है, जॉय, यानी वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा फील करने लगते हैं।
The effort of the past season have borne fruit and it's time to relax and enjoy a little. उन्होंने जो इफोर्ट किया था मतलब पास्ट में उन लोग उन्होंने जितनी मेहनत की थी क्रॉप्स को ग्रो करने के लिए, वो अब ग्रो करके उन्हें अब फ्रूट मिल चुका होता है, उन्हें उनका फल मिल चुका होता है और अब वो टाइम होता है थोड़ा सा इंजॉय और रिलैक्स करने के लिए। The period of harvest is thus of great joy and happiness in all parts of India. इसलिए हार्वेस्टिंग का जो टाइम होता है ये बहुत ही खुशी का, यानी ग्रेट जॉय का टाइम होता है हमारे पूरे इंडिया में। मैन और वुमेन इसको पूरी श्रद्धा के साथ मनाते हैं। स्पेशली फेस्टिवल जो स्टैब्लिश मतलब सॉरी हाँ स्पेशली फेस्टिवल्स जो एसोसिएटेड है, जैसे पोंगल हो गया, बैसाखी हो गया, होली, होली तो हम लोग सब खेलते ही हैं, दिवाली, दिवाली तो जानते ही हैं, बिहू, तो ये सारी चीज़ें क्या है, ये सारे हार्वेस्टिंग फेस्टिवल है। जब हमारा क्रॉप हार्वेस्ट हो रहा होता है, जब फार्मर्स का हार्ट बिल्कुल जॉय से भर जाता है, तब फिर इसे वो मनाते हैं पूरा एकदम फैमिली के साथ, सारे मैन वुमेन चिल्ड्रन सारे इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट करते हैं। इंथुसियाज्म, इंथुसियाज्म का मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा जोश के साथ, बहुत ही ज़्यादा खुश होकर, ठीक है, अग-, बहुत ही फुल एंजॉयमेंट के साथ इसको ये लोग सेलिब्रेट करते हैं। ओके, तो इसी के साथ हमारा ये पूरा चैप्टर कंप्लीट होता है। आशा करती हूँ आपको ये पूरा चैप्टर अच्छे से समझ में आया होगा। और लास्ट लास्ट जाते जाते मैं ये कहना चाहूँगी आप सबको कि ये चैप्टर तो जस्ट हम लोगों ने कंप्लीट किया ही है। इसके बाद मैं आपके लिए ला रही हूँ इसके क्वेश्चन आंसर जो मेरे खुद के रिटर्न है, मैंने किसी से कॉपी की नहीं है, तो अगर आपको देखना चाहो तो देख लेना। और मैं इसकी एक रैपिड रिवीजन वीडियो भी लेकर आने वाली हूँ, जिसमें मैं हाफ एंड आवर की वीडियो में, यानी थर्टी मिनट्स की वीडियो में आपको ये पूरा चैप्टर कवर करने वाली हूँ। अगर चाहिए वो सारी वीडियोस आपको तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को क्लिक करना ताकि सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। From this side Arya Singh, thank you.